Hello and welcome to Tiwari Academy I am Rahul और आज की इस चप्टर में हम लोग डिस्कर्स करेंगे Completely Exercise 7.4 के बारे में जो की Class 6 की NCIT का सलूशन होने वाला है तो Completely बात करेंगे 7.4 के बारे में तो आते हैं सबसे पहले Question No.1 में जिसके उदर हमें Arrange करना है Ascending Order में और Descending Order में तो सबसे पहले Ascending Order में Arrange करने के लिए जो यह image दी गई है इसके basis पे हम कुछ data find out करते हैं कैसे हम data में इसे convert करेंगे तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे Total No.1 यहाँ पे जो Portion है, सेड़ेट Portion 3 हैं और Total No.1 हैं यहाँ पे हमने लिखा 3 upon 8 यहाँ पे हमने लिखा 6 upon 8 उसके बाद हमने 4 upon 8 लिखा इसके लावा 1 upon 8 लिखा अब इसे हमें Ascending Order में जमाना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से हम इसे Ascending Order में जमा सकते हैं Ascending Order में जमाने का simple सा formula यह है कि सबसे पहले हम देखेंगे कि सबका base save है, सब में 8 है, नीचे की तरफ सारे numbers में 8 है, जब इसका base save है, तो हम आसानी से देख सकते हैं, सबसे बड़ा number है, हमारे पार 6 upon 8, तो सबसे पहले लिखेंगे 6 upon 8, descending order में अगर जमाना हो तो उसके बाद 4 upon 8, उसके बाद 3 upon 8, जब अगर ascending order में करना है, सबसे पहले छोटा number, उसके बाद, बड़ा number, उसके बाद, उसके बड़ा, फिर उसके बाद, ये बड़ा, ascending order जो होता है वो छोटे से बड़े की तरफ ले जाते हैं और descending order में क्या होता है बड़े से छोटे की तरफ ले जाते हैं वो हमारा descending order होता है अब हम बात करते हैं question number second की question number second के अंदर में कुछ इसी तरीकी के चीज़े दी हुई है और यहाँ पर आप देख सकते है question number second के अंदर total जो यहाँ पर boxes है वो 9 है 9 में से कितने सेडेड है सबसे first वाले में यहाँ पर eight है eight boxes colorful है यहाँ अगर देखा जाए तो यहाँ पर हमने लिख दिया eight upon nine four upon nine three upon nine और six upon nine अब हमें ascending order में जमाना है तो आप देख सकते हैfunix चीज बहुत अच्छी तरीके से कि 3 upon 9 यहां पर दिया हुआ है और 3 upon 9 का जस्ट बड़ा number 4 upon 9 फिर उसके बाद 6 upon 9 उसके बाद 8 upon 9 अब descending order की बात करते हैं सबसे पहले हमें लिखना होगा 8 upon 9 क्योंकि base इसका same है 6 upon 9 और 4 upon 9 और यहां पर 3 upon 9 बड़े से चोटा और चोटे से number line का questions पूछा गया है कि number line के ऊपर कैसे represent कर सकते हैं question number 3 को देख सकते हैं C वाले part में आप देखिए कि इसमें बड़ा और चोटे का sign हमें लगाना है अगर 5 upon 6 और 2 upon 6 में 5 upon 6 में अगर compare किया जाए तो बड़ा number हमारा 5 upon 6 है 1 upon 6 और 6 upon 6 में देखा जाए तो यह 6 upon 6 बड़ा number है वेसे इस 3 upon 6 बड़ा number और यहाँ पे भी 8 upon 6 बड़ा number है यह हमें sign इनके लगाना था हमें sign इस तरीके से हमें fill करने थे अब हमें compare करना है दो fractions को और उनके बीच में appropriate sign लगाना है तो आप यहाँ पी भी देख सकते हैं यहाँ भी हमने compare किया सबसे पहले 3 upon 6 और 3 upon 6 और 5 upon 6 में तो बड़ा number हमारे पास 5 upon 6 है इसके लिए वह 1 upon 7 और 4 upon 7 देखिए अगर 1 upon 7 है और 4 upon 7 है अगर उपर में अगर हमारा numerator से हम होता है तो जो छोटा वाला number अगर denominator में होता है वही अमारे पास बड़ा number होता है तो यहाँ पे अमारे पास 1 upon 4 आया है यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हमारा base से में तो उपर वाले number से compare करते हैं अगर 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 नियूमिनेटर से में तो हम उसका opposite लेक something आएगा तो आप देख सकते हैं यही से कि यह वाला number बढ़ा है अब बात करते हैं 3 upon 5 और 3 upon 7 की तो जैसा है कि मैंने बताया था कि अगर 3 upon 5 दिया हुआ है और यहाँ पे 3 upon 7 दिया हुआ है तो उपर हमारे नियूमिनेटर दोनों से में नियूमिनेटर में देखेंगे डिय जिसका चोटा होगा दियूमिनेटर जिसका चोटा होगा उसी तरफ हमारा greater than का sign लगने वाला तो यहाँ पे भी हमने 3 upon 5 को बड़ा बता दिया अब आगे बढ़ते हैं question number 3 की बात करेंगी question number 3 के अंदर हमें क्या करना है हमें make 5 more each pairs and put appropriate signs हमें और 5 ऐसे sign बनाने थे और उसके पास उसके अलावा हमें उसमें signs लगाने थे greater than के smaller के और इसके इलावा equal to के sign लगाना नहीं है केवल हमें pairs का appropriate sign लगाना है यहाँ पे 9 upon 10 और 6 upon 10 लिया कुछ भी आप लेख सकते हैं कोई से भी pair ले सकते हैं केवल आपको इसमें बताना है कि बड़े कॉन से हैं चोटे कॉन में देखेंगे अगर यहाँ पर नीची वाले नंपर में देखेंगे तो उपर वाले जो हमारा numerator है इसके बेस में greater than का sign लगाएंगे आप question number 4 की बात की जाएं तो यहाँ पर हमें देखना है look at the figure right greater than या less than given the pair fraction इस fraction में हमें less than और greater than का sign बताना है आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से कि किस तरीके से हम इस questions को बढ़ी आसानी से solve कर सकते हैं अगर आप इस questions को देखें द्यान से तो आपके पास एक चीज़ देखने को मिलेगी 1 upon 6 और 1 upon 3 में अगर देखा जाए कि सबसे बड़ा number कौन सा है देखिए उपर के जो numerator हैं वह सेम है याई कि 1 upon 3 बढ़ा होगा अगर 3 upon 4 और 2 upon 6 में देखा जाए 3 upon 4 और 2 upon 6 में देखा जा है 3 upon 4 दिया हुआ है और हमारे पास 2 upon 6 दिया हुआ है इनका अगर 4 और 6 का LCM लिया जाए 4 और 6 का LCM लिया जाए तो 24 होता है यहाँ पर 24 मुझे बनाना होगा तो यहाँ पर 6 का multiply करना होगा मुझे और यहाँ पर मुझे अगर करना है तो यहाँ पर 4 का multiply करना होगा अगर मै इस वाले में 6 का multiply करूँगा तियी हो जाएगा हमारा 18 upon 24 और यहां पर हो जाएगा हमारे पास 8 upon 24 अब देखिए 18 upon 24 यह 3 upon 4 से निकल के आया है और 2 upon 6 जो निकल के आया है वो इससे निकल के आया है 8 upon 24 तो आप यहां पे आप देख सकते हैं कि 18 upon 24 वाला greater number है तो हम क्या सकते हैं 3 upon 4 क्या है इन दोनों में बड़ा है आप इनके denominator का LCM लेके भी बराबर करके और check out कर सकते हैं 2 upon 3 और 2 upon 4 दिया है उपर वाले numbers में numerator में अगर दोनों numbers same है उपर वाले तो हम क्या कर सकते हैं जो सबसे चोड़ा number है वह हमारा greater than का sign होगा 6 upon 1 और 3 upon 3 इन दोरों बराबर हैं क्योंकि 6 upon 1, 6 upon 6 को और 3 upon 3 को अगर cancel out करेंगे तो यहां भी 1 आने वाला है और यहां भी करेंगे तो 1 आएगा यानि कि इसका answer हमेसा 1 आने वाला है अगर E की बात की जाए यहां पर E वाले में देख सकते हैं 5 upon 6 और 5 upon 5 ऊपर 5 है यानि कि जो उसका numerator है वो same है यानि आप denominator में चेक करना है जो सबसे छोटा number होगा वही greater होगा तो यहां पर 5 upon 5 बड़ा है अब आते हैं ऐसे ही हमें 5 more problems को देखना है और उसमें क्या हो सकते हैं तो यहां पर 5 more examples हमने लिए 1 upon 2 3 upon 6 में आप दोनों यह दोनों equal है numbers अगर यहां पर देखा जाए 3 और 2 upon 3 और 3 upon 5 यहां पर हम LCM लेकर देखना होगा हमें 2 upon 3 और 3 upon 5 का आप देखिए 2 upon 3 दिया हुआ है और यहां पर दिया हुआ 3 upon 5 2 upon 5 और 3 का अगर LCM लेते हैं तो 15 आते हैं नहीं 15 मिलाने के लिए मुझे यहां पर 5 का multiplication करना होगा और इस वाले में मुझे 3 का multiplication करना होगा अगर 5 में 2 का multiply करूँगा तो यह आजाएगा 10 हमारे पास और 3 में 3 का multiply करूँगा तो यह 9 upon 15 होगा और यह number हमारे पास 10 upon 15 होगा 4 और 4 upon 6 में करेंगे 3 upon 4 और 4 upon 6 में करेंगे तो 3 upon 4 बढ़ा होगा और यहां पर 5 upon 6 और 2 upon 2 करेंगे तो यह 2 upon 2 बढ़ा होगा 1 upon 0 वजजे देखे 0 upon 0 upon 1 करेंगे तो भी 0 आएगा 0 upon 6 करेंगे तो भी 0 आएगे दोनों equal आएगे अब बात करते हैं question number 5 की question number 5 की बात कर लेते हैं question number 5 में भी same हमें greater than का sign लगाना है, equal का sign लगाना है और numbers को check out करके हमें देखना है, 1 upon 5 1 upon 5, 1 upon 2 सबसे पहला question दिया गया है, तो आप देख सकते हैं आप 1 upon 2 greater number है, किस तरीके से greater है आप simple सा ही काम कर सकते है जो भी इनके, अगर उपर हमारे पास same number है तो आप नीचे में हम देखेंगे, जो हमारे denominator छोटा होगा, वही greater than का sign होता है तो यहाँ भी 1 upon 2 बड़ा है 2 upon 4 और 3 upon 6 में अगर देखेंगे, अगर 2 upon 4 और 3 upon 6 में देखेंगे, तो यहाँ पर एक चीज़ देखने को मिल रही है, 2 upon 2 और 2 तू जा 4 यहाँ पर 3 upon 3 और 3 तू जा 6 यानि कि 1 upon 2 यह भी आ रहा है यानि कि दोनों numbers क्या है equal है, तो यहाँ पर equal का sign आने वाला है 3 upon 5 और 2 upon 3 3 upon 5 और 2 upon 3 दिया है तो 3 upon 5 दिया हुआ है और यहाँ पर दिखा हुआ है 2 upon 3, 5 और 3 का हम लेंगे LCM, अगर LCM लेते हैं तो इनका LCM आता है 15 और 15 बनाने के लिए मुझे यहाँ पर 3 का multiplication करना होगा और यहाँ पर मुझे multiplication करना होगा 5 का, तो यह हो जाएगा 9 और यह हो जाएगा 10 10 upon 15 और यहाँ पर हो जाएगा 9 upon 15 यानि कि अगर इसमें देखा जाए तो 10 बड़ा है यानि कि 2 upon 3 बड़ा है यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 upon 3 क्या होगा बड़ा होगा अब बात करते हैं question number 4 की question number 4 में भी अगर LCM लेके solve करेंगे तो 3 upon 4 बड़ा होगा वैसे ही 3 upon 4 और 7 upon 8 का जब हम compare करेंगे तो 7 upon 8 बड़ा होगा 6 upon 10 और 4 upon 5 का अगर compare किया जाए तो 4 upon 5 बड़ा होने वाला है 5 upon 7 और 15 upon 21 में देखा जाए तो 15 upon 21 हमेसा बड़ा number नहीं होगा बलकि दोनों ये दोनों क्या होगे equal होने वाले है क्योंकि 15 upon 21 को अगर मैं cancel out करूँगा तो देखिए यहां पर जो number आएगा 3 से करेंगे तो 5 ताइमस में और 7 यहां भी 5 upon 7, 5 upon 7 दोनों आएगा तो ये equal हो जाएंगे numbers अब बात करेंगे हम question number 6 की question number 6 में है क्या यहां पी हमें क्या करना है सबसे separate of the into three group of the equivalent fractions और सबसे simplest form में change करना है और उसके बाद इसके equivalent fractions में हमें देखना है तो अपॉन यहां पर दिखा हुआ है तो अपॉन तो अपॉन तो अपॉन 12 दिखा हुआ है तो अपॉन 12 दिखा हुआ है एससे numbers हम cancel out करते हैं इन दोनों numbers को जो same हो तो से cancel out करेंगे वन बार में टू से cancel out करेंगे शिक्स बार में यह वन अपॉन 6 आएगा वैसे हम जो second question करेंगे इसमें भी simplest form में करते हैं simplest form में इसको भी करेंगे तो 3 upon 15 को cancel करेंगे 1 upon 5 आएगा 8 upon 50 को cancel करेंगे 4 upon 25 आएगा 16 upon अगर 100 cancel करते हैं यहाँ पर 400 दोनों numbers को cancel करेंगे तो 4 upon 25 आएगा वैसे इवाले में देखा जाए तो 10 से cancel करेंगे 1 upon 6 आएगा यहाँ पर अगर देखा जाए तो 15 से cancel करेंगे 1 upon 5 आएगा यहाँ पे देखा जा तो 12 से ही cancel करेंगे 1 upon 5 आएगा, यहाँ पे 16 से ही cancel करेंगे तो 1 upon 6 आजाएगा, यहाँ पे अगर देखा जा तो 3 से cancel करेंगे तो 4 upon 25 आएगा, यहाँ पे 1 upon 6 और यहाँ भी 1 upon 6 और यहाँ पे 4 upon 25 और अल्रेडी simplest form में है अब हमें देखना है कि एक ग्रूप में कौन-कौन से हैं B, F और G B, F और G देखिए B को देखिए F को देखिए और G को देखिए यह सारे 1 upon 5 हैं तो एक ग्रूप में रहेंगे वैसे ही 2nd group हम देखेंगे 1 upon 6 का 1 upon 6 A में आया है E में आया है H में, J में और K में तो यह हमारा 2nd group हो गया और 3rd group है हमारे पास 4 upon 25 का तो यहाँ पे C, D, I और L रहने वाले हैं तो सबको अलग-अलग group में हमने equivalent group में हमने equivalent group का एक part बना दिया है question number 6 के अंदर अब बात करते हैं question number 7 question number 7 को हमें solve करना है question number 7 को solve करने के लिए बहुत simple तरीका है कि आप सबसे पहले नीचे वाले numbers का में LCM लेना होगा LCM लेके हम solve करना solve करके देखेंगे कि क्या indicate कर रहे हैं एक दूसरे को देखिए क्या यह numbers बराबर हैं या नहीं है देखिए 5 upon 9 equal to 4 upon 5 यह questions पूछा जा रहा हम से कि क्या 5 upon 9 equal है 4 upon 5 के अगर 9 और 5 का LCM लिया जाए तो 45 होता है अगर आपको LCM नहीं आता तो आप यहाँ पे दियान से दिखिए 9 और 5 का LCM किस तरीके से करेंगे सबसे पहले हम 3 से करेंगे क्योंकि 2 से दोनों numbers में किसी में डिवाइड नहीं जा रहा तो 3 बन जा 9 और 5 सेम का वैसे का वैसे ही अब हम 3 से करेंगे 3 बन जा 3 और 5 पर यहाँ पे अगर हम 5 से करेंगे तो 5 बन जा 5 यानि कि 3 3 और 5 करेंगे तो 3 3 जा 9 और 5 45 यonnिकि इसका जो आंसर आने वाला है, हो आने वाला है 45 अब हम क्या करेंगे 25 और 45, यहां पर 45 अमरा आया यानि कि मुझे 5 अपन 9 में 5 पॉन 9 के यहां पर 9 में आना 45 लाना है 45 अगर लाना है तो 9 में मुझे किउतने का मल्öß Sith करना होगा 95 जा 45 हो जाएगा और 55 जा 25 अब 4 upon 5 था हमारे पास number अगला 4 upon 5 था और यहाँ पर हमें 9 का multiply करना था क्योंकि 9 से अगर 5 का multiply करूँगा तो ही 45 आएगा तो यहाँ पर 36 upon 45 किया इन दोनों को जब हम compare करके देख रहे हैं तो दोनों एक दूसरे के equal नहीं तो हम क्या सकते हैं it is not equal same इसी दरीगे की process सारे questions में हम करेंगे यहाँ पर 16 और 9 का LCM लेंगे 144 आया 144 LCM लाने के बाद अगर हम 16 में 9 का multiply करते हैं तो 144 आता है यहाँ पर अगर 144 करेंगे तो यहाँ पर कोई भी numbers बराबर equal नहीं है बराबर नहीं है C वाले में भी हमने 20 और 5 का LCM लें 100 आया और यहाँ बे भी देखा जा रहा है कि दोनों के दोनों numbers क्या हो रहें equal आरे हैं बराबर आरे हैं तो यहाँ पर हमने क्या करिया equal का sign लगाया है अब बात करते हैं question number D की question number D में भी अगर हमने देखा तो 30 आया और इनमा यहाँ पर अगर हम multiplication करके देख रहे हैं 15 और 30 का LCM तो 30 आएगा तो 15 में अगर देखा जाए तो हमने 15 में भी 2 का multiply किया तो 2 upon 30 और 4 में भी देखा तो 4 upon 30 आ रहा है तो नहीं कि दोनों को गर solve करेंगे तो दोनों के दोनों numbers जो आ रहे हैं 8 के उपर, question number 8 में क्या बोल रहा है, question number 8 में हमें एक चीज़ समझनी होगी ये एक word problem का question है और word problem के questions को solve करने का समसे simple सा तरीका ये होता है कि सबसे पेले हमें जो word problem के questions होते हैं उन्हें समझना होता है देखे, question में क्या कहे रहा है कि ईला है, वो क्या कर रहे है, 25 pages एक book के 100 pages में से 25 pages read कर रही है तो सबसे पेले हम इसका fractions find out करेंगे उसके बाद पूछा जा रहा है कि ललिता 2-5 उसी book का read कर रहे है तो किसने कम book में read किये है देखे, 25 pages में से ईला read करती है, 100 में से 25 याने कि 25 upon 100 इसको अगर cancel out करेंगे, तो 1-4 आएगा, 1-4 पार्ट complete कर रही है वैसे ही 2-5 पार्ट complete कर रही है, उसी book का 2-5 पार्ट का मतलब होता है कि 40 upon 100, 40 upon 100 की बात हो रही है, 2-5 पार्ट के हो रही है अगर दोनों को compare किया जाए, तो 2 upon 5 हमेंसा बड़ा number है 2 upon 5 हमेंसा बड़ा number है, क्योंकि हमारे पास 1-4 तो था, लेकिन हमने अब निकाला 2-5 तो हम के सकते हैं कि इला सबसे कम बुक पड़ रही है, क्योंकि इला का जो पार्ट है वो 1-4 थे ऐसी question number 9 के अंदर दे जा रहा है कि रफीक exercise कर रहा है, 3 upon 6 एना आवो रोहित exercise 3 upon 4, तो सबसे ज़्यादा time कौन ले रहा है, रोहित ले रहा है या रफीक ले रहा है देखिए अगर दोनों में देखा जाए, 3 upon 6 और 4 upon 6 अगर दोनों compare किया जाए तो देखिए जो denominator में सबसे छूटा number है, वही बड़ा number होता है, क्योंकि यहाँ पर numerator दोनों के same है तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि रोहित सबसे ज़्यादा exercise में ज़्यादा time ले रहा है अब हम बात करते है question number 10 की, question number 10 के अंदर क्या बोला जा रहा है और कैसे इसे solve out करेंगे एक class के अंदर 25 students है, और उसमें से 20 pass out होते हैं, अगर 20 pass out होते हैं तो वहाँ पे जो एक class एक pass out का percentage है वो 20 अपन 25 यानि कि 4 अपन 5 वैसे ही 24 students है B वाले class में और यहाँ पर pass होते हैं बच्चे, 30 out of 30 में से 24 अपन 30 यानि कि यह भी 4 अपन 5 तो हम क्या सकते हैं कि दोनों class का जो fraction है, वो first class में क्या आरा, same आरा, तो हम क्या सकते हैं, यहाँ पर same fraction है तो यह जो complete exercise थी, जो कि class 6 की NCRT का solution था, जिसके अंदर हमने exercise 7.4 के वारे में discuss किया और उमीद माइडिया फ्रेंट्स की यह lecture, आप सभी लोगों को पसंद आया होगा अगर आपको lecture पसंद आता है, तो आप भी अपने दोस्तों के बीच, इस lecture को share कर सकते हैं, ताकि वो भी घर बेटे free of cost, NCRT के solutions को देख सकें, और समझ सकें अगर आपके पास फिर भी कोई doubt आता है, तो आप comment box में लिख सकते हैं, अगर कोई सुझाओ की दिना चाते हैं, तो भी आप comment box में लिख सकते हैं, thank you so much, thanks for watching my video